Hey guys, welcome back to my channel. My name is Lokesh Raut and I'm a fourth year medical student at Orenburg State Medical University. जैसे मैंने पॉडकास्ट की सीरीज चालू की थी, सो मैंने दो वीडियोस लिए थे, एक दोनों फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स थे, they both were my seniors, एक ओरेनबर्ग से ही थे और एक क्रीमिया से थे। उसके बाद मैंने थर्ड एक कल ही मैंने रिसेंटली एक इंटरव्यू लिया डॉक्टर प्रसन्न विज, जो प्री पैराडर के ऑब्स गायनी की फैकल्टी है, वो ओरेनबर्ग यूनिवर्सिटी में 5 दिन के लिए ऑब्स गायनी पढ़ाने आए थे। तो कल लकीली मैंने उनसे बात की और I had लगभग 15 से 20 मिनट का उनको मेरे को उनका सेशन मिला, जिससे मैंने उनसे कुछ सवाल जवाब किए। ठीक है, वो वीडियो आपने देख ली। इसके बाद I am here with a video with doctor Nikhil Pratap. He is a nephrology resident और उनसे ही सुनेंगे एग्जैक्टली कि उन्होंने पढ़ाई कहाँ की और अभी वो क्या कर रहे हैं, where is practicing right now. और ये फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट नहीं है, he has studied from India. लेकिन इस वीडियो में बात करने का जो मेन हमारा मोटिव है वो आपको भैया ही बताएंगे, क्योंकि हमने लास्ट दो तीन मंथ से जो इंसिडेंट्स हो रहे थे उस पर मैंने भैया के Instagram पे बहुत सारी वीडियोस देखी थी and that made me think कि इस पर वीडियो करना चाहिए ताकि लोगों को पता चले एग्जैक्टली कि what doctors mean और हम लोग एग्जैक्टली है क्या, कोई भैया बताएंगे आगे। So we welcome doctor Nikhil Pratap on audience screen now. Hello doctor Nikhil.
Hello, my name is Doctor Nikhil. अब मेरा इंट्रो ऐसा है कि मैंने अपना 2008 में MBBS शुरू करा KMC Manipal, जो original Manipal, not the Sikkim one, KMC Manipal near Bangalore, Udupi. और उसके बाद then I went on to do my PG DNB medicine Indore से। उसके बाद मैंने लखनऊ में 2 साल काम करा। During Covid I was in Lucknow. वहाँ पे एक साल सीनियर रेसिडेंट और almost 10 month assistant professor, because मेरा आगे का प्रोग्रेशन कोविड की वजह से हॉल्ट हो गया था। पढ़ाई वगैरह गया मैं नीयत से था पढ़ाई करने। Then I gave my SS exam, got selected. Currently I'm doing my dream branch, that is DNB Nephrology from one of the esteemed institute in Kolkata, RN Tagore. और यहाँ मुझे अच्छा सा एक्सपोजर मिल रहा है नेफ्रोलॉजी सीखने का, which is I am loving. और आज बेसिकली मैं और लोकेश पिछले काफ़ी टाइम से कोशिश कर रहे थे करने का, और उसके बाद then I had some busy schedule, क्योंकि मेरा इस टाइम सेकेंड ईयर रेसिडेंसी और मैं फाइनली सबसे एक्साइटिंग काम कर रहा हूँ अपनी रेसिडेंसी का, that is I am posted in the transplant unit, जहाँ we see the patient after renal transplant. Finally आज डिसाइड करा, आज मैं <laughs> 3 दिन के हेक्टिक शेड्यूल के बाद शाम को 4 से 8:30 की नींद लेने के बाद we have decided कि नहीं आज ये पॉडकास्ट करते हैं, और ये सही टाइम भी था एक्चुअली। I think उस टाइम हम करते तो शायद हमारे पास कोई अच्छा एक वो कोई बात नहीं रहती बात करने को, जनरल टॉपिक पे करते, लेकिन अभी हमारे पास बहुत एक टॉपिक भी है, एक टाइम भी है बात करने के लिए, that is जो राइट टू हेल्थ लेके आया है राजस्थान गवर्नमेंट, और उसके अलावा जो उत्तराखंड में भी हमने देखा एक मेडिकल कॉलेज में क्या क्या चला स्टूडेंट्स के साथ। तो ये दो चीज़ें हैं जिन पे बात करना ज़रूरी है। ज़रूरी इसलिए है क्योंकि कहीं ना कहीं एज अ डॉक्टर हम सबको ये लगता है कि we do not get the support we should be getting. This is the time we should talk about.
So will very soon start, ठीक है। इस बार will not talk about studies, will not talk about कि because obviously कि वो एक फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट नहीं कि उन्होंने एग्जाम MC exam कैसे क्लियर की। This video is not about that. This video is much more I think important than that कि जैसे उन्होंने बताया राइट टू हेल्थ वाला और उत्तराखंड वाले इशू के बारे में, तो तुम अगर कुछ लोग को पता होगा राइट टू हेल्थ क्या है जो राजस्थान में नया आया, और कुछ लोग अनअवेयर होंगे। सो यहाँ तुमको क्लियरली पता चलेगा कि एग्जैक्टली सिचुएशन क्या है और एग्जैक्टली वो अफेक्ट कैसे करेगा और क्या ये सही था या नहीं, और मेंटली कितना डॉक्टर्स इससे परेशान होंगे। So right to health sir.
देखो, राइट टू हेल्थ का जो है वो एक बहुत फेमस एक वर्ड या मीम आया था ना कि आप क्रोनोलॉजी समझिए। तो ये क्रोनोलॉजी क्या है, आप देखिए 1990 से पहले आपको बहुत रेयरली सुनने को मिला होगा किसी ने डॉक्टर की डिसरिस्पेक्ट करी, मारा या ये सब करा।
हाँ, क्रोनोलॉजी समझिए।
डॉक्टर्स के अपने नर्सिंग होम थे, वो चलते थे, सब कुछ अच्छा था। एंड this all started 1994 में, जब एक वी शांता नाम के एक प्रबुद्ध बुद्धिजीवी आदमी ने क्या करा, कोर्ट में केस करा कि डॉक्टर्स को कंज्यूमर फोरम के अंदर लेके आया जाए। मतलब वो एक सर्विस प्रोवाइडर हैं और हम कंज्यूमर हैं, तो उनको कंज्यूमर फोरम के अंदर लेके आया जाए। अब वो कंज्यूमर फोरम के अंदर वो केस जीत गए और डॉक्टर्स कंज्यूमर फोरम के अंदर आ गए। इसका मतलब यह है कि डॉक्टर एक क्या कहते हैं, सर्विस प्रोवाइडर है और पेशेंट एक कंज्यूमर है। उस दिन से वो रिलेशनशिप टोटली चेंज हो गया। अब क्या हुआ, पेशेंट इल्ज़ाम लगा सकता है, कभी भी सू कर सकता है, ठीक है, और इन सब चीज़ों की घटनाएं इंडिया में आना शुरू हो गई, ठीक है।
शुरू हुई।
<clears throat> Yes, तो फिर कॉर्पोरेट हॉस्पिटल आए कि देखो हमारा हॉस्पिटल है, इतना बड़ा है, यहाँ ये ये सुविधाएं हैं, नेग्लिजेंस नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता, लोगों को अट्रैक्ट करने के नए फंडे। और जो डॉक्टर जो छोटा नर्सिंग होम वगैरह सब खोले थे, जो ये सब चीज़ों की वजह से बंद होना शुरू हो गए, उनके लिए भी एक सेफ हेवन था कि कॉर्पोरेट हॉस्पिटल चले जाओ। कॉर्पोरेट हॉस्पिटल जनरली बड़े बड़े लोगों के होते हैं, तो उनको बहुत सिक्योरिटी प्रोवाइडेड होती है, बहुत उनका अंदर तक तीम झाम होता है, लोगों को पता होता है क्या क्या कर रहे हैं, तो वो इन सब चीज़ों से बच निकलते थे, छोटा क्लिनिक नहीं बचता। इसीलिए आप देखोगे विद टाइम जो है नर्सिंग होम्स जो है वो बंद होना शुरू हो गए। और ये 90s में, अभी तो वापस से बूम आया है और ये कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में डॉक्टर्स ज़्यादा जाना शुरू हो गए, क्योंकि ये पे भी इनिशियली वही चीज़ होती है, शुरू में अच्छा पे करो और बाद में जब सब दूसरी चीज़ बंद हो जाए then you start to pay them less. ठीक है, तो अब क्या पेशेंट जो आता था वो कंज्यूमर बन के आता था, ठीक है, कि मैं कंज्यूमर हूँ। अब वो दो तरह के एज खेलने लगा, खुद कंज्यूमर बन के आता था और जब डॉक्टर्स अपने राइट की बात करता था कि भैया मैंने सर्विस प्रोवाइड करी है, मेरा इतना बनता है, तो वो तुरंत वो ह्यूमैनिटी का पार्ट चालू हो जाता था डॉक्टर को। डॉक्टर अपनी तरफ से ह्यूमैनिटी रखे, वो सर्विस प्रोवाइडर की तरह बिहेव ना करे, हम कंज्यूमर की तरह बिहेव करेंगे, और इससे मिसट्रस्ट बढ़ने लगा। दूसरी चीज़, इस देश में लोगों को मेडिकल की नॉलेज नहीं है, लेकिन उसके खिलाफ जो फैलाया जाता है दुष्प्रचार, और ये जनरली फैलाया जाता है अदर क्या कहते हैं हेल्थ केयर स्ट्रीम्स के साथ। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे आयुर्वेद या होम्योपैथ वाले ऐसा करते हैं, बट आप देखो तो जब भी उनके पास पेशेंट जाता है या टीवी पे भी सवेरे कुछ कुछ आयुर्वेद के नाम से बाबा लोग न्यूज़ चैनल पे आके प्रवचन देते हैं, वो पगड़ी वगड़ी, वो ऐसा लगता है कोई जादूगर आया है, उस तरह के कपड़े पहन के। उनका पहला लाइन ये होता है कि इनके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, हमारी दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट नहीं। और आप जानिए वो कभी भी अपनी दवाइयों की क्वालिटी इतना खुल के नहीं बताएंगे जितना वो एलोपैथिक मेडिसिन का साइड इफ़ेक्ट और ये सब बताएंगे। हम ये कहते हैं कि ये साइड इफ़ेक्ट इसलिए आपको पता है क्योंकि हमने कभी इनको छुपाया नहीं, हमने उनको अपनी बुक्स में भी लिखा, हमने लोगों को भी बोला कि ये साइड इफ़ेक्ट दवा के होते हैं, मरीज़ को भी बोला है जब भी उसको साइड इफ़ेक्ट हुए हैं। जबकि उन लोग बोलते हैं कि हमारी दवा का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, टोटल आयुर्वेदिक है, जबकि हमने आयुर्वेदिक दवाइयों से बहुत देखा है लेड पॉइजनिंग होना, लीवर फेलियर होना, गैस्ट्रिक अल्सर्स होना, ये बहुत कुछ होते हैं। एक और एक सबसे बड़ा जो राजस्थान में रीज़न है वो वोट बैंक है, ठीक है, जो गरीब आदमी है, और लेकिन ये सब प्रोवाइड करने की जिम्मेदारी किसकी है? ऑब्वियसली उस देश की गवर्नमेंट की है, ठीक है, और उसके लिए टैक्स हम लोग दे रहे हैं। एक लेवल से आप देखो तो ठीक है कि आप कितने हद तक किसी को दे सकते हो फ्री में, there is a limit. उसके बाद तो सरकार या सबके हाथ पांव टाइट हो जाते हैं। और दूसरी तरह हद पे आप ये भी देखते हो कि एक आदमी जिसके पास साइकिल थी वहाँ से वो विधायक और मंत्री बनता है, और आज उसके पास 1-2 करोड़ नहीं, 2, 4, 5 हज़ार करोड़ की प्रॉपर्टी है। ये सब कहाँ से आता है? ठीक, और उस पर अगर, और वही लोग जिनका हक मार के ये लोग अपना पैसा कमा रहे हैं, वही लोग हर 5 साल में उनको वोट भी देते हैं, वापस लेके आते हैं। उनसे सवाल नहीं पूछा जाता है कि हमारा हक क्यों मारा गया, ठीक है। डॉक्टर जिसकी महीने की सैलरी बहुत ज़्यादा हो गई, किसी की 5, 6, 7 लाख हो गई, आप उससे सवाल पूछना शुरू कर देते हो।
तुम इतना ज़्यादा क्यों कमा रहे हो, इतना ज़्यादा कहाँ कमा रहा है। एक बड़े शहर में आप जाइए तो 95% डॉक्टर्स के पास वही कारें हैं जो जनरल पॉपुलेशन के पास है। 95% डॉक्टर्स के पास वही वैसे ही घर हैं जो जनरल पॉपुलेशन के पास है। अगर 5% डॉक्टर्स के पास इतना ज़्यादा है, I don't think so it's a big issue. अगर 100 में से 5 डॉक्टर के पास इतना पैसा और 95 आपकी उसी लेवल पे काम कर रहे हैं, तो मुझे नहीं समझ में आता कि यहाँ प्रॉब्लम क्या है, जबकि आपके 500 में से 500 नेता ऐसे ही हैं जो आपका पैसा खा रहे हैं
<laughs> सबके पास पैसे।
और उस पर कोई सवाल नहीं है। और इन सब का प्रॉब्लम क्या होना है, हम डॉक्टर्स हैं कि हम फ्री में नहीं दे रहे। कैसे देंगे? प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में अब फीस आप देखो कितना हो गया है, एक साल की फीस 50-50 लाख तक पहुंच गई है।
एक साल की।
ठीक है, आपने गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में भी जो लोग बोलते हैं टैक्स का पैसा, ऐसा नहीं है भैया कि इतना टैक्स दे रहे हो, वहाँ पे भी फीस अब काफ़ी बढ़ गई है। मैं 2016 में पीजी करने गया, तब मेरे एक महीने के लिए, एक साल के लिए सॉरी, 50,000 मांगे थे गवर्नमेंट ने, जो 10,000 से 15,000 से 50,000 हो चुके थे आज से 7 साल पहले। तो वो भी ऐसा नहीं है कि एकदम फ्री है जो बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट टैक्स का पैसा देती है। दूसरा जो मैं एक बात बताना चाहता हूँ जो लोग का ये है कि गवर्नमेंट का टैक्स का पैसा इस चीज़ में भी फिजूल होता है कि वो डॉक्टर्स को पढ़ाने में है। अब देखिए, these are the same people जिन्होंने खाऊ नेताओं को वोट दिए हैं और वो चाहते हैं कि गवर्नमेंट का टैक्स का सारा पैसा हमको फ्री में पालने पोसने के लिए इस्तेमाल हो जाए, लेकिन किसी को फ्री में एजुकेशन देने के लिए इस्तेमाल ना, जो कि गलत चीज़ है। और ये जो टैक्स गवर्नमेंट का लगता है एक डॉक्टर को बनाने में, जो भी बातें वो बोलते हैं व्हाट्सएप पे कुछ भी आता है 20 लाख 25 लाख, ये तो गवर्नमेंट का इन्वेस्टमेंट मैं मानूंगा, क्योंकि वो ही आदमी डॉक्टर बनने के बाद वापस गवर्नमेंट को कितना टैक्स देता है अपने लाइफ टाइम में।
ऑब्वियसली।
I think वो उससे कम से कम नहीं तो कुछ 15 से 20 गुना ज़्यादा टैक्स पे करता है इतना उसने को लगाया, और लाइफ टाइम में उससे ज़्यादा ही है। ये तो एक तरह का इन्वेस्टमेंट है, इसमें तो गवर्नमेंट को कोई नुकसान नहीं हो रहा, गवर्नमेंट को नुकसान आपको देने में हो रहा है कि आप फिर भी वो वैल्यू उस चीज़ का नहीं कर रहे हो। आपको फ्री में लेना भी है, करप्ट नेताओं को पॉलिटिक्स में लाना भी है और पढ़े लिखे लोगों को बैश करना। और मेडिकल फ्रेटर्निटी के ऊपर एक के बाद एक जुल्म धीरे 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 बढ़ते जा रहे हैं। और आप कोई भी देखो, इवन आप कोई न्यूज़ हेडलाइन देखो तो उसमें हेडलाइन में ऐसा दिखाया जाएगा कि डॉक्टर की सर्जरी से मरा मरीज़, नीचे आपको पता चलेगा उस बंदे के पास डिग्री नहीं है, तो आपने ऊपर उसको डॉक्टर लिखा क्यों है? He is not even a doctor. ये सब चीज़ें न्यूज़ में आती रही, इनने मिसट्रस्ट करा, पॉलिटिशियन चाहते थे मिसट्रस्ट हो, हम उसका फ़ायदा उठाएं।
ठीक है ना। एंड ऑब्वियसली कॉर्पोरेट हॉस्पिटल तो चाहते ही हैं कि मिसट्रस्ट हो। मैं आपको बता दूं, एक अच्छा डॉक्टर होने के लिए you should give your doctor a free hand कि वो एक रिस्क टेकिंग एबिलिटी रखे। अगर आपका डॉक्टर आपके साथ एकदम सेफ खेलने लगा और इस डर से कि उसके ऊपर केस होगा, ये आपके लिए बहुत ख़राब है। और ये चीज़ मैंने अब देखना शुरू कर दी है। हाँ, in order to save, अभी डॉक्टर्स की प्रायोरिटी होगी सेव your self. कौन कब मारेगा, कब कौन केस कर देगा, you don't know. तो वो सीधा एक्सप्लेन करता है ये रिस्क है, ये बेनिफिट है। वो बोल देते थे हम नहीं कराना चाहते हैं, डॉक्टर अब आगे बोलता भी नहीं है, तुमने मना कर दिया, तुमने साइन कर दिया, हम नहीं करेंगे, और इसमें नुकसान उन्हीं लोग का है। ये बहुत कॉमन है और ये मैं देख रहा हूँ, मतलब even best of the doctors are now following this strategy, और इसमें उनका ही नुकसान है। अब वो समझाने की कोशिश नहीं करता है, क्योंकि अगर पेशेंट को कुछ वो 0.1% भी वो जो रिस्क है, वो फैक्टर अगर पिक्चर में आ गया तो दो चीज़ें होंगी, हम करवाना नहीं चाहते थे, डॉक्टर साहब ने हमको मनाया। हाँ, दूसरी चीज़, उनको तो अपने पैसे कमाने थे इसलिए उन्होंने सर्जरी कराई। तो अभी डॉक्टर्स are like ठीक है तुमको नहीं कराना, हम आगे कुछ नहीं समझाएंगे, तुमने साइन कर दिया, नहीं होगा प्रोसीजर। और दूसरा फिर ये राइट टू हेल्थ पे अब मेन आ जाते हैं। ये तो अभी तक का कोर्स था कि हम यहाँ तक क्यों पहुँचे। अब ये है कि सबको पता है कि there is an election incoming in Rajasthan, तो कुछ तो रेवड़ी बांटनी है। ऑब्वियसली ये गवर्नमेंट का काम है, राइट टू हेल्थ अगर देना है तो ये गवर्नमेंट का काम है। मैं अपना पैसा दे के पढ़ा हूँ, ठीक है ना। मेरे लिए तो कोई ये कह भी नहीं सकता कि गवर्नमेंट ने तुमको टैक्स दिया है। I studied in Manipal, private medical college है, it was at that time at 4th rank all over India in best medical colleges.
<laughs>
Then मैंने एक प्राइवेट हॉस्पिटल से DNB करा, then मैं फिर से यहाँ कॉर्पोरेट हॉस्पिटल से DNB कर रहा हूँ। तो मेरे ऊपर तो गवर्नमेंट ने कुछ नहीं खर्च करा, मैंने तो सब अपना खुद उठाया है, ठीक। और उसके बाद मैं जब आगे क्लिनिक मान लीजिए मैं राजस्थान जाके खोलता हूँ तो बोलेंगे कि तुम फ्री में दो।
राइट टू हेल्थ, हाँ, क्योंकि हमने आपके लिए, हमने आपको पढ़ाया अपने पैसों से।
हाँ, कहाँ पड़ा है, मेरे लिए क्या खर्च कर।
कहा भाई तो हाँ वो तो है।
आप बिलीव नहीं करेंगे, मैंने जब फर्स्ट ईयर DNBSS का अपना फीस भरा है तो उसमें भी उन्होंने 22,000 रुपये मेरे से GST लिए फीस। क्या फ्री दे रहा हो, कुछ भी तो फ्री है नहीं। तो उधर वो आप क्या फिर वो लोन लेके हॉस्पिटल, ऐसा तो है नहीं कि डॉक्टर क्या कहते हैं अपनी मर्जी से हॉस्पिटल, उसका इतना है शुरू से, हर कोई तो इतना बैकग्राउंड स्ट्रांग नहीं होता। मेरे घर में तो कोई डॉक्टर नहीं है, जो भी है मुझे ए से शुरू करना है, जेड तक जाना है, तो मैं कहीं से लोन लेके ही आदमी शुरू कर पाएगा हॉस्पिटल, ठीक है ना। तो लोन लेके अगर वो शुरू भी करेगा और तुम बोलते हो कि इमरजेंसी फ्री है, तुमने इमरजेंसी को उसमें डिफाइन नहीं करा है बिल में कि इमरजेंसी क्या है, और आपको इंडिया के लोगों को नहीं पता, वो हर चीज़ को इमरजेंसी बना लेंगे, हमारा मरीज इमरजेंसी।
हाँ वही एग्जैक्टली वही खेल गए वो लोग। इमरजेंसी मान लेंगे।
अब वो कुछ तो उनके लिए तो कुछ भी इमरजेंसी है और वो तो इसका नुकसान उठाएंगे। यहाँ एक अब्रेजन लग गया, कट लग गया, सड़क पे आ जाएंगे, इमरजेंसी है, ठीक है, चलो आपने उसको पट्टी लगा दी, 2 रुपये लगा, कोई फ़ायदा नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक।
इमरजेंसी।
अब एक पेशेंट आ गया, इसको इंट्यूबेशन का भी ज़रूरत है, जिसको बाकी मोडालिटीज़ ऑफ ट्रीटमेंट का भी ज़रूरत है, ठीक है, तो और वो आके इंट्यूबेट वगैरह ये सब हुआ तो उस पर तो लाखों रुपए खर्च हो जाएगा। तो ये एक बड़ा कॉर्पोरेट हॉस्पिटल तो वहन कर लेगा। जो मैं आपको क्रोनोलॉजी समझा रहा था उसका बड़ा पार्ट ये आप ये समझिए, बड़ा कॉर्पोरेट हॉस्पिटल तो इसको कुछ साल के लिए चला लेगा, छोटे नर्सिंग होम नहीं चला पाएंगे। तो यहाँ पे भी लॉबी का इफेक्ट है, ये बिल लाओगे तो छोटे नर्सिंग होम बंद हो जाएंगे और डॉक्टर्स के पास कोई चारा नहीं मिलेगा।
बंद पड़ जाएंगे।
ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर्स कॉर्पोरेट हॉस्पिटल आएंगे। जब ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर्स कॉर्पोरेट हॉस्पिटल आएंगे तो एक कंपटीशन होगा। तो जिस डॉक्टर को हम पहले अपनी 15 साल की मेहनत के लिए वाजिब पैसे देते थे, हम उसको उसका 20% भी नहीं दे के हायर कर लेंगे।
बिल्कुल, because he has no other option except other than working in a corporate hospital, क्योंकि नर्सिंग होम चलने ही नहीं देंगे।
हाँ right. कोई मैं जैसे लोन लगा के अगर मैं हॉस्पिटल खोलूंगा तो मेरा हॉस्पिटल तो एक हफ्ते के अंदर बंद हो जाएगा। मुफ्तखोरी में आदमी क्या करता है आपको नहीं पता है क्या?
बिल्कुल।
हर तरह के कानून, मतलब हर तरह के नियम तोड़ के वो ज़्यादा से ज़्यादा इकट्ठा करने की कोशिश करता है, ठीक है। और उसके बाद तुम उनको कंज्यूमर बना के भेज दोगे, देखो राइट टू हेल्थ बिल वो चिपकाएंगे, डॉक्टर बाबू आप तो फ्री में दो, और जो पेशेंट आएगा सब इमरजेंसी में आएगा, कोई वार्ड में, वो भी अकल लगाएंगे, वार्ड में मत एडमिट होना, पैसे लग जाएंगे, इमरजेंसी में हो जाओ, और ऐसा करना, हाँ 3 दिन में छुट्टी लेके निकल लेना, 3 दिन बोल देना छुट्टी, क्योंकि अब ये भी लॉ है कि आप मर्जी के बगैर रोक नहीं सकते हो।
हाँ, इमरजेंसी वाले में हो जाओ
जैसे ही 3 दिन होगा वो फरार, वो निकल जाएगा, तुम्हारा हॉस्पिटल नुकसान में, तुम्हारा अस्पताल बंद हो जाएगा।
फ्री।
गवर्नमेंट ने कुछ पैसे देने का भी उसमें कुछ प्रावधान नहीं रखा है कि हम उसके लिए कुछ पैसे देंगे। इससे हॉस्पिटल का कॉस्ट इतना बढ़ जाता है कि फिर कॉस्ट कटिंग, और कॉस्ट कटिंग में आप मैनेजमेंट वालों को नहीं निकाल सकते हो, आप स्टाफ को निकालना शुरू करते हो,
नर्सेस कम करना चालू करेंगे,
नर्सेस कम करना चालू करेंगे, मेडिकल और वो सब कम करना चालू करेंगे, ठीक है ना, उनके ऊपर प्रेशर बढ़ाएंगे। और उतने ही कम, जहाँ पहले आईसीयू में एक नर्स एक पेशेंट को देख रही थी, वहीं अभी एक नर्स 6 पेशेंट को देखती है। क्वालिटी भी ख़राब होती है, सब ख़राब होता है। इस साल, पिछले 10 साल में किस चीज़ के पैसे नहीं बढ़े, पेट्रोल से लेके खाने से लेके सब कुछ।
चीज़ के पैसे बढ़े।
जो आम पहले 50 रुपये किलो आता था, आज 150 रुपये किलो आ रहा है। तो आप ये कैसे मान ले रहे हो कि मेडिकल इक्विपमेंट और इन सब का खर्चा नहीं बढ़ेगा, जबकि मोस्ट ऑफ देम तो इंडिया में बनते ही नहीं। तो महंगाई तो डॉक्टर के लिए भी बढ़ी है। लोग आज भी ये एक्सपेक्ट करते हैं कि 1960 और 70 के दशक की तरह डॉक्टर 5 रुपए की पर्ची में मरीज देखे।
कैसे पॉसिबल है? तब तो डॉक्टर का कुछ खर्चा भी नहीं था पढ़ाई का, 5 साल की MBBS के बाद अच्छा खासा चल जाता है। मैं खुद लोगों से बोलना चाहता हूँ कि अगर आपको किडनी की समस्या है, let alone MBBS, आप MD medicine को भी नहीं दिखाएंगे, आप सीधा एक नेफ्रोलॉजिस्ट के पास जाएंगे। वो बंदा 15 साल पढ़ के आया है, उसका खूब इन्वेस्टमेंट हुआ है पढ़ाई में। आप उससे आज के टाइम पे ये बोलोगे कि 100 रुपये में देख ले, this is not possible. I don't know. मेरे यहाँ RO ठीक करने एक बार एक आदमी आया था, उसने पूरा RO वारो ठीक करा, 2-3 हज़ार का बिल बनाया। तो मैं ये सोच रहा हूँ यार इसको 2-3 हज़ार देने में शायद ही कोई ऐसे बोलता होगा, लेकिन डॉक्टर की 1000 रुपये की फ़ीस पे लोगों को बहुत ज़्यादा, मतलब वो रिस्पेक्ट नहीं है कि उस आदमी ने इतना पढ़ा है, इतना इन्वेस्ट करा है, तो उसका तो पैसा लगेगा। एक और चीज़ इस पर मैं बात करना चाहता था वो था उत्तराखंड देहरादून में जो कॉलेज है, गुरु हर राय करके जो भी है, SSRC। आप लोगों को समझना चाहिए, जो कह रहे हैं ना टैक्स नहीं देते गवर्नमेंट पढ़ने के लिए, वहाँ क्या करा गया, 5 लाख उनकी फ़ीस थी पर ईयर। तो 5 साल पढ़ने के बाद जब उनका इंटर्नशिप का बारी आया तो हॉस्पिटल ने एक नोटिस थमा दिया कि जो नॉन मैनेजमेंट वाले हैं वो 26 लाख और मैनेजमेंट वाले 37 लाख पर स्टूडेंट जमा करें, उसके बाद ही उनको इंटर्नशिप करने को मिलेगी। और
26 लाख
26 लाख
इंटर्नशिप के लिए?
इंटर्नशिप करने को मिलेगी। उनका ये कहना है कि ये फीस कम थी जो 5 साल में ली गई, तो उसको कॉम्पनसेट करने के लिए। और आपको पता है बिना इंटर्नशिप के तो डिग्री हो नहीं सकती, ठीक है ना। प्रीवियसली ऐसा था कि आप देश में कहीं भी जाके इंटर्नशिप कर सकते हो, अब ऐसा है कि आप जिस कॉलेज से पढ़े हो वहीं इंटर्नशिप करना। तो इस चीज़ को वो लोग ऐसा ब्लैकमेलिंग टूल यूज़ कर रहे हैं। ये रूल आया भी खैर प्राइवेट हॉस्पिटल्स के लिए था, कोई वहाँ इंटर्नशिप करना नहीं चाहता, सबको पता है क्यों, पेशेंट इन्फ्लक्स इतना है नहीं। देखिए जब आप मेडिकल कॉलेज खोल रहे हैं तो आपको पेशेंट को किफ़ायती दाम में ट्रीटमेंट देना है, आप ओवर चार्ज नहीं कर सकते। तो ज़्यादा पेशेंट आएगा तो ज़्यादा उनका नुकसान होगा, ठीक है। तो उनका मोडस ऑपरेंडी सिर्फ ये है, स्टूडेंट से पैसा लेना, उसी पे उनका चल रहा है। मैं अभी भी बोल रहा हूँ, जो माँ बाप अभी भी इस बार नीट यूजी के बाद अपने बच्चों को प्राइवेट मेडिकल कॉलेज दिलाना चाह रहे हैं, उनसे हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है, मत दिलाइए, ठीक है ना। अभी क्या ज़्यादातर लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनको लगता है MBBS तो एक सीढ़ी है, उससे कुछ होना नहीं, बाद में PG VG तो निकालना ही है। 5 साल के बाद आपका बच्चा उस लायक नहीं रह जाता कि वो PG निकाले, ठीक है ना, क्योंकि आपको पीछे से ही एक्सपोजर चाहिए होता है, एक धक्का चाहिए होता है, ठीक है ना। मणिपाल में मुझे पीछे से ही एक्सपोजर मिलता गया, मैंने देखा वहाँ कितना टफ कंपटीशन है, कितने पढ़ने वाले लोग हैं, इतना अच्छा एकेडमिक है। आप प्रधानमंत्री के बगल में बैठने वाले घनिष्ठ रिश्तेदार के भी बेटे हों, अगर आपने वहाँ 75% अटेंडेंस नहीं दी है तो आपको एग्जाम नहीं देने देंगे वो, ठीक है। लेकिन उनका हक बनता था क्योंकि वो इतनी शिद्दत से पढ़ाते थे बहुत ज़्यादा। MBBS
solution कुछ निकला है? उन्होंने प्रोटेस्ट।
सोल्यूशन अभी तो शायद कुछ नहीं निकला, जहाँ तक मेरा लास्ट मेरे को वो आया था। बच्चे धरने पे बैठे हुए हैं, अभी तो स्टोरी यहाँ ख़त्म नहीं हुई। बच्चे धरने पे बैठे थे। इस देश में कोई भी डॉक्टर इतना ज़्यादा, मतलब ठीक है ना, कुछ हाथ को जैसे मैंने सुना 5% को छोड़ के नहीं है कि इतनी फीस 50-50 लाख रुपए साल की दे। ज़्यादातर डॉक्टर्स ने अब अपने बच्चों को डॉक्टर्स बनाना बंद कर दिया, ठीक है। ये चीज़ें 10-20 साल पहले होती थी, अब बंद हो गई हैं। मैं लोगों के दिमाग में डाल दूँ क्योंकि उन्होंने देख लिया है कि इसमें अपनी पर्सनल लाइफ कुछ बचती नहीं है, आप अपने घर वालों को टाइम दे नहीं पाते हो, मेंटल डिप्रेशन बहुत ज़्यादा है, और उसके बाद इस देश के लोग इन पर्टिकुलर बहुत गंदा व्यवहार करते हैं। और प्लीज़ अगर कुछ कमी है तो उसको एक्सेप्ट करना सीखें, ये भी मेरी लोगों से अपील है। अभी कुछ दिन पहले एक पोस्ट था मेरे होम टाउन कानपुर के बारे में, तो मैंने उसमें एक चीज़ निकाली कि कानपुर में ये ये कमियां हैं जिस वजह से ग्रोथ नहीं हो रही है। तो बहुत से लोग आके उसमें बैश करना शुरू करें कि तुम कानपुर को नीचा दिखा रहे हो, कानपुर को बदनाम कर रहे हो। इससे होता क्या है कि आप जो कमी है उसको पाल पोस के रखते हो, उसको अच्छे से पुचकार के रखते हो, उसका सोल्यूशन नहीं निकालते हो, उसके निकालने वाले को आप बदनाम करना बोलते हो, और वो कमी वैसी ही रहती है। और जब किसी चीज़ को आप पालोगे पोसोगे तो वो और बड़ी ही होगी। मेरे कुछ फ्रेंड्स जो मणिपाल में श्रीलंकन्स भी थे, लेकिन मैंने कभी उनको ये पोस्ट डालते नहीं हुआ देखा कि वहाँ डॉक्टर्स के साथ ऐसा हो रहा। मेरे बहुत से बैचमेट यूएस में हैं, they have done, उन्होंने MLE करके यूएस में है, प्रैक्टिस कर रहे हैं, कभी उनका कोई ऐसा पोस्ट नहीं आया कि वहाँ ऐसा हो रहा है, ठीक है ना। और वहाँ के डॉक्टर तो हमसे 3-4 ज़्यादा गुना ज़्यादा कमा रहे हैं, और सिर्फ वो 5% नहीं, वहाँ का हर एक डॉक्टर। तो ये तो आपको इंट्रोस्पेक्ट करना है ना। मैं आपको बताता हूँ कि हमारा पेशेंट अगर ख़राब होता तो हमको भी बुरा लगता है। इस दुनिया में दुख हमसे ज़्यादा किसी ने नहीं देखा, आपने भी नहीं देखा, किसी ने नहीं देखा, क्योंकि आपने सिर्फ अपना दुख देखा होगा, हमने बहुतों के दुख देखे, ठीक है। हम लगाते हैं जी जान। मैं पिछले 4 दिन से अगर अपने घर पे नहीं हूँ और बार बार हॉस्पिटल भाग रहा हूँ तो किसी 100 पेशेंट के लिए नहीं, वो सिर्फ एक पेशेंट के लिए जा रहा हूँ क्योंकि उसकी तबीयत ख़राब है, हम चाहते हैं कि वो बच के निकले, वो नहीं निकलेगा तो हमको अंदर से दुख होगा। बट हमारा प्रोफेशन ऐसा है कि हम उसको चेहरे पे दिखाते नहीं, आप वीक दिखाते नहीं हो। मेरा सीधा सा ये कि अस्पताल जाके मेरा पेशेंट अगर कुछ ख़राब हुआ या कुछ भी हुआ और अनटूवर्ड इंसिडेंट्स हुआ डिस्पाइट गिविंग your best, और आपने वो चीज़ चेहरे पे दिखाई तो आपका जो वर्किंग स्टाफ है उसका भी कॉन्फिडेंस गिर। जब बच्चे धरने पे बैठे रहे उसके बाद एम्बुलेंस आई दो अंदर, एम्बुलेंस से लोग उतरे, लोग ने जाके अंदर मैनेजमेंट से बात करी और उसके बाद उन लोगों ने आके स्टूडेंट पे असॉल्ट शुरू कर दिया।
और उस भीड़ में आदमी और औरत दोनों थे। दे वर जस्ट पेड गुंडा, जिनको मैनेजमेंट ने बाहर से, वही मैनेजमेंट जो इतने से स्टूडेंट से बात करने को तैयार नहीं था, उनसे बात करके उन गुंडों को अनलीश करा स्टूडेंट्स के ऊपर। तो और स्टूडेंट्स ने वो एम्बुलेंस इसलिए नहीं रोकी क्योंकि दे वर स्मार्ट कि एम्बुलेंस रोकेंगे तो अगले दिन ये छापेंगे कि इन लोगों ने इमरजेंसी में पेशेंट को अस्पताल के अंदर नहीं आने दिया। उन सब के उन्होंने वीडियो वगैरह पोस्ट करें। लेकिन मैंने किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का, किसी भी न्यूज़ चैनल का, ठीक है ना, आप उनको किसी भी उसमें डिवाइड करिए, राइट या लेफ्ट, क्योंकि ये लोग भी स्मार्ट होते हैं, जहाँ व्यूअरशिप ज़्यादा होती है उन्हीं के मुद्दे उठाएंगे। मेरा भी ये मानना है कि डॉक्टर्स के को अब धरना देने से तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि पिछले 10 सालों में हमने 10, 12, 15 सालों में ये चीज़ देख ली है कि धरना is not effective. और गवर्नमेंट is like कितने दिन करोगे, करते रहो। इंडिया इतनी अच्छी हेल्थ सेक्टर बना है। Recently we had a doctor from US and he was amazed to see कि इंडिया का हेल्थ स्ट्रक्चर इतना अच्छा हो गया है। We have the best of the equipment to provide, मतलब best of the equipment to give facility to the patient. ठीक है, हार्वर्ड की रिसर्च है यूएस में कि people treated in US with Indian doctors do better, और इन इंडियन डॉक्टर्स ने एमबीबीएस इंडिया में किया होता है, then they go to US. ठीक है ना, उन्हीं सेम लोगों की इंडिया में इज्जत नहीं है। वहाँ कोई डॉक्टर आपको फ़ोन नंबर नहीं देता कि ठीक है तुम्हें परेशानी हो तो फ़ोन कर लेना, व्हाट्सएप कर लेना। अच्छा देखो, इस गवर्नमेंट में एक चीज़ जो मुझे सही लगी कि फाइनली उन्होंने इस चीज़ को सामने लाया कि कहाँ तक और कब तक गवर्नमेंट फ्री देती रहेगी। लेकिन at the same time same government के अंदर जो स्टेट में स्टूडेंट के साथ ऐसा हो रहा है तो कोई कुछ बोलता नहीं है, तो वो भी चीज़ अखरती है। मैं तो जनरली लोगों से ये कह रहा हूँ, थोड़ा आंखें खोलो, थोड़ा देखो, थोड़ा बस सब कुछ भूल जाओ, एक चीज़ बस ये सोच लो, अपना पैसा लगा के कोई आदमी, कोई मिडिल क्लास आदमी हॉस्पिटल खोल के आपको फ्री में कैसे दे पाएगा? Not possible. अगर आपको डॉक्टर से ह्यूमैनिटी चाहिए तो थोड़ा ह्यूमैनिटी दिखाओ। तुम थप्पड़ वप्पड़ मार के गालियाँ वालियाँ दे के निकल जाओगे और फिर तुम आके बोलोगे कि ह्यूमैनिटी दिखाओ। तीसरा पॉलिटिशियन था कि भैया थोड़ा साथ दो। बड़े बड़े पॉलिटिशियन ने जाके मंचों पे जाके ये बोला है कि डॉक्टर्स को तो, including our ex president Kovind ji की, डॉक्टर्स को तो सेवा भाव से काम करना चाहिए, सर्विस से काम करना चाहिए। बट मैं ये भी चाहता कि साथ में वो ये भी बताएं कि डॉक्टर्स से कितना वसूले हैं during studies. I don't know कितने करोड़ों रुपए तो सिर्फ हमारे फॉर्म से वसूले गए हैं। पिछली बार स्टडी आई 23 crore या 25 crore तो सिर्फ अराउंड हमारे।
बिल्कुल, every year every year every year फॉर्म में ही उतनी फीस बढ़ते हैं हम।
हाँ, मैं उन लोगों से बता दूं जो अपने कोर्स की जो एंट्रेंस एग्ज़ाम की 100, 200, 300 रुपए की फ़ीस भर के डॉक्टर्स को सोशल मीडिया पे गाली दे रहे हो, हमारे एक फॉर्म की कीमत 5000 रुपये।
हम्म।
आपसे 10 गुना। हमारी हर एक चीज़ जो हम पढ़ते हैं जिसके लिए हमारा इन्वेस्टमेंट है वो आपसे 10-15 गुना ज़्यादा है। मैं आज भी बोल रहा हूँ, मैं दूंगा फ्री में काम, ठीक है ना। तो जो लोग भी ऐसा बोल रहे हैं, <clears throat> कुछ पैसे अपने घर के जेवर, ज़मीनें, ये सब दे के लगा के एक फ्री का अस्पताल खड़ा करा जाता है सबके कंट्रीब्यूशन से, ठीक है ना। एक जो होलसेल में दवाइयाँ बेच रहा है वो फ्री में दवाइयाँ दे, कहीं से भी फ्री में दवाइयाँ दे। जिसका ऑक्सीजन प्लांट है वो फ्री में ऑक्सीजन की सप्लाई करे, जिसका लिनन का काम है वो फ्री में लिनन वगैरह की सप्लाई करे, जिसका एसी का काम है वो फ्री में air condition they. I am ready to do. मैंने 15 साल में डॉक्टरी सीखी, मैं वो फ्री में दे दूँगा। अगर हिम्मत है तो बताइए। अगर कोई आपसे ये करने को बोले तो आप कर पाएंगे?
बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं। कभी कभी सब कुछ देने के बाद भी, सब कुछ करने के बाद भी, हाँ ऐसा होता है कि मरीज़ एकदम से ख़राब होता है। हाँ ये भी होता है, बेस्ट ऑफ डॉक्टर्स को उस टाइम नहीं समझ में आता कि मरीज़ क्यों ख़राब हुआ। But there is a difference between negligence and complication. मैंने अब तक इतने बड़े डॉक्टर्स के साथ काम किया है, they are all very good. उन्होंने कितने पेशेंट्स की लाइफ चेंज कर दी है। एक होता है लाइफ बचाना, मेरे को लगता है लाइफ बचाने ज़्यादा सुख जो डॉक्टर को देता है वो किसी की लाइफ चेंज करना, कि कोई बेड रिडन है और अब वो अपनी लाइफ चल फिर के अच्छे से, तो उन्होंने लाइफ चेंज करी है। But every single of them उनके ऊपर केसेस चल रहे हैं। एक डॉक्टर होते हुए मुझे तो नहीं पता पान कैसे बनता है और मैं जाके पान बनाने वाले को क्रिटिसाइज़ करूं तो वो भी गलत ही है। जब मैंने वीडियो बनाना शुरू करा तो मेरा एम ही यही था कि नहीं भैया हमारी स्टोरी कोई नहीं बता। And I was very shock, इतने साल बीत गए और 2020 में जब मैंने शुरू करा, I was the first person to start it. तो मैंने मिथ बंक करना शुरू करे और गालियाँ खूब पड़ी, स्वाभाविक थी। और मैं बस यही बोलता था कि तुमने जीवन काल में नहीं पढ़ाई करी, आगे नहीं बढ़े, तुमने पैसा नहीं कमाया, उसके लिए मैं गरीब क्यों मरूं? मैंने तो मेहनत करी, ठीक है ना, मैंने तो मेहनत करी, मैं उसके लिए मैं गरीब क्यों मरूं? कल ही GMC Jammu में हुआ है कि गार्ड और डॉक्टर्स को मारा गया है।
वो जो आपने स्टोरी पे डाला था वो।
हाँ हाँ हाँ, अच्छी चीज़ ये है कि मैं थोड़ा सा इंसिडेंट्स में कमी देख रहा हूँ पिछले 2-2.5 साल। मुझे लगता है कि पहले जो मैं शुरू में बोलता था कि मैं आके बोल तो रहा हूँ, लेकिन ये क्या बात फ्रेटर्निटी के बाहर जा रही है, वो लोग देख रहे हैं वीडियो।
बिल्कुल बिल्कुल जारी। बिल्कुल।
और अब मुझे लगता नहीं बात गई है, क्योंकि 2 साल में इंसिडेंस कम हो गया है।
फर्क पड़ा है उससे।
और मुझे थोड़ा शौक होता है कि जितने लोग मुझे बाहर जानते हैं उतने मेरे फॉलोअर नहीं हैं, और जिन लोगों की रीच ज़्यादा है तुम्हारी कम्युनिटी में, उनसे पूछना पड़ेगा कि आप हमारे मुद्दे क्यों नहीं डाल रहे, क्योंकि हमारा मुद्दा और कौन डालेगा।
न्यूज़ वाले बात नहीं कर रहे हैं, कोई लोग बात नहीं कर रहे हैं। रीच तो तब आएगी जब आप जैसे लोग डालोगे जिनके पास रीच है। तो मुझे अंदर से लगता है कि नहीं ये गलत है और कोई नहीं बोल रहा है तो ठीक है, मैं अपनी छोटी सी फॉलोइंग, क्वालिटी फॉलोइंग के साथ जब भी लगेगा तब भी बोलूँ।
I think सब कवर कर लिया ना अपन ने।
मेरे साथ बात करके तुमको पता नहीं चलेगा कितना लंबा टाइम निकल गया है। एक्चुअली 2-3 ब्लॉगर के साथ हो चुका है ऐसा कि सब स्टोरी फॉर्म में रहता है, लंबा रहता है तो टाइम नहीं पता चलता।
हाँ <laughs> हाँ हाँ, मेरे को ये एक चीज़ पूछनी है, जैसे मैंने आपको जैसे फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट आपने डाली तो थी कि जब यूक्रेन वाले में वॉर हुआ था ना, आपने उस पर भी एक बनाया था वीडियो कि वो उन बच्चों को तकलीफ हुई है सब। मैंने इतने में एक मैं कंटेंट डालते रहता हूँ यूट्यूब पे अपना, मतलब अपने यहाँ के वीडियोस वगैरह, उसमें मेरे को एक दो कमेंट आते भी है कि इतनी तकलीफ, हाँ तुम लोग इंडिया आओगे फिर यहाँ का मेडिकल की क्वालिटी या उसका जो ट्रीटमेंट लेवल है वो ख़राब होगा, तुम लोगों को कुछ आता नहीं है, बहुत डिस्क्रिमिनेशन बहुत फेस करने मिलता है। और ये ऐसा नहीं कि कोई नॉर्मल आदमी बोलता है, ये इंडिया के ही कुछ डॉक्टर्स है या कुछ मेडिकल स्टूडेंट्स है थर्ड फोर्थ ईयर की, ये इन्हीं लोगों से सुनने मिलता है ये सब। तो आपके क्या थॉट्स है इस पे,
आजकल जो निब्बा कल्चर चल रहा है उन लोगों के कमेंट्स को बहुत ज़्यादा तरजीह ना दी जाए तो अच्छा है। ये लोग जो अपने आप को दूसरों से कंपेयर करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे, तो वो कंपेयर ही करते रहेंगे। <clears throat> एक चीज़ होती है अपनी मेहनत करके आगे बढ़ना, एक चीज़ होती है कि दूसरे को नीचा दिखा दो ताकि तुम ऊपर दिखो। तो इन लोगों का थोड़ा सा माइंडसेट ऐसा ही होता है। मैंने तो बहुत से FMGE देखे हैं जो कि DM level तक पहुंच गए हैं, <clears throat> India में आके DM कर रहे हैं, ठीक है। और फिर जब उन्होंने इंडिया का लाइसेंसिंग एग्ज़ाम निकाल लिया है तो फिर क्या अंतर रह गया? क्यों मुझे तो क्या दिक्कत है, लाइसेंसिंग एग्ज़ाम तो उनका टफ ही है, वो तो कोई ईजी नहीं है, वो तो ईजी नहीं है, ठीक है, उसको टफ रखा गया है, तो वो जब निकाल लिया तो तुमको क्या दिक्कत है।
क्या दिक्कत है भाई? तो
और ये जो ऐसे जो लोग हैं जिनको तुमने काउंटर करा, यही लोग एक्चुअली रीज़न है क्यों हमारी फ्रेटर्निटी में यूनिटी नहीं है, ठीक है। इनमें से कुछ लोग यही सब प्रोपागेट करते करते अपने प्रोफेसर्स की और इनकी चापलूसी करते करते पास होते होते फिर जो कमेटी मेंबर्स डिफरेंट डिफरेंट उसकी है उसका करते करते बड़े लेवल तक कोई पद वगैरह वो सब पाएंगे। जो डॉक्टर्स की सो कॉल बॉडीज़ हैं जो कभी अच्छे से खड़ी नहीं हुई, मुझे तो कभी नहीं लगा। अभी देखो इन स्टूडेंट के साथ ऐसा हुआ, स्टूडेंट्स तो हमेशा कभी सीनियर डॉक्टर्स के साथ कुछ होता है खड़े हो जाते हैं पीछे, ये जो भी हुआ उत्तराखंड में, मैंने तो नहीं देखा कोई सीनियर बॉडी या सीनियर डॉक्टर खड़ा हो। राजस्थान में सब खड़े हैं क्योंकि उनकी खुद की प्रैक्टिस पर असर पड़ेगा, और वहाँ उनके साथ स्टूडेंट्स भी खड़े हुए हैं, ठीक है ना, क्योंकि उनके अंदर सम्मान भाव भी है, उनका भी फ्यूचर है कि तुमने चूज़ करा कि FMG is better than Indian private medical colleges, and I say FMG is better than 90% of Indian private medical colleges.
<laughs>
और अब तो नेक्स्ट आ गया, बात ही ख़त्म। जो नेक्स्ट निकालेगा, हाँ, जो नेक्स्ट निकालेगा उसको सीट मिलेगा। काहे बात का FMG, काहे बात का वो। और अगर पढ़ने का भी है तो मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, हफ्ते में 6 दिन 5 दिन पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, सैटरडे संडे अपने लिए रखो। और मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ कि बहुत से लोग जो डॉक्टर लेने के बाद, ये फील्ड लेने के बाद जो डिप्रेशन में स्टूडेंट आ रहे हैं, वो जब वो घुसते हैं तो उनको लगता है कि there will be a sense of respect. जब MBBS करके निकलते हैं तो उनको लगता है घंटा कोई रिस्पेक्ट नहीं है। ओके,
एक लास्ट आउटरो आपको देना है, कुछ बोलना है FMGs को?
तो जब तुम्हारे लास्ट के 2-3 साल हो, पहले 2-3 साल पढ़ो, और मैं तो मानता हूँ एंजॉय करना चाहिए।
फोर्थ ही बोलिए, फोर्थ ईयर बोलिए आप, फोर्थ ईयर से।
<laughs> नहीं भाई, वो लास्ट के जो 2-3 साल हैं, 4th 5th 6th, ठीक है ना, पहले तो एंजॉय करो, अच्छे से एंजॉय करो।
हाँ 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 हाँ
बाहर गए हो तो घूमना वूमना तो बनता है। मुझे पता तुम लोग का स्ट्रगल थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि तुम्हें खुद अपना खाना वाना भी बनाना पड़ता है ये सब,
हाँ हाँ, खुद खाना बनाना, खुद साफ सफाई, खुद कपड़े बर्तन, और यहाँ ठंड भी बहुत है ना रशिया में, तो बहुत दिक्कत होती है क्लास वास जाने में।
हाँ, क्योंकि वहाँ ये सब बहुत, हाँ, तो ये सब करना पड़ता है इन सब चीज़ों से। लेकिन थिंग is कि उसके बाद तुम्हारा जैसे प्लान तो इंडिया आने का है, तो इंडियन स्टैंडर्ड बुक से पढ़ना, इंडिया के एग्ज़ाम के हिसाब से पढ़ना, वो सब तैयारी शुरू कर दो in the process.
बिल्कुल।
And I think अब तो उसमें दिक्कत नहीं होती, पहले होती थी, अब तो मैरो प्रेप लेडर सब कुछ अवेलेबल है ही। किसी भी एग्ज़ाम में कहीं भी जाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कॉन्फिडेंस होना चाहिए, कॉन्फिडेंस रखना चाहिए। किसी ऐसी की बात में ना आए जो बोलता हो कि तुम FMG हो इसलिए तुम कम हो, ठीक है। एक बार तुमने एग्ज़ाम निकाल लिया तो फिर तुम क्या कम हो, वो सब फाइनल हर्डल पे आके सब बराबर है, तुम भी हो वहीं पे, वो भी वहीं पे, सेम एग्ज़ाम लिख रहे हो, तो वहाँ से जो छलांग लगाएगा। तो ये सब तो हर एक किसी के लिए, किसी को अपना कॉन्फिडेंस मत तोड़ने दो। बाकी अपना थोड़ा सा ख्याल रखो, घर से दूर हो तो थोड़ा मेंटली अच्छे स्पेस में रहो। और मैं भी वही चीज़ कहूँ जो बहुत लोग कह रहे हैं कि दोस्त बनाना कॉलेज में बहुत ज़रूरी है, और ऐसे दोस्त बनाना बहुत ज़रूरी है जिनके साथ मेमोरीज़ हों, और अच्छे से खुद को प्रिपेयर करके इंडिया लौट के आओ, एग्ज़ाम निकालो, that's it. लेकिन इंडियन उसके हिसाब से पढ़ना पहले से शुरू कर दो, क्योंकि क्या है ना, तुम 5 साल नहीं पढ़ोगे, 6 साल नहीं पढ़ोगे, एकदम से इंडिया में आके शुरू करोगे तो वो बहुत ह्यूमंगस हो जाएगा और लाइफ में स्लम्प आएंगे। बट जो मैंने अपनी लाइफ में एक चीज़ सीखी है, और ये थॉट मेरी लाइफ में कल ही आया है तो मैं ये शेयर करूँगा कि जब आपकी लाइफ में स्लम्प आता है तो that is, जब वो स्लम्प ओवर होने को होता था, that is the best time जब एक इंसान अपनी लाइफ के अगले लेवल पे पहुंच जाता है। तो अच्छा समय भी आएगा, ये भी कांस्टेंट है, लेकिन उस अच्छे समय में अपने को नेक्स्ट लेवल तक ले जाना ज़रूरी है, क्योंकि वो टाइम में you are determined, you are more determined, और तुमको चीज़ों की समझ ज़्यादा है, अगर तब नहीं ले गए ना तो मुश्किल हो। ठीक,
Okay sir, thank you doctor Nikhil for giving valuable time.
thanks to you also.
आपने अपने इतने बिजी शेड्यूल में से हमने बहुत दिन ट्राई किया, फाइनली हो गया। फाइनली मेरे मन की भी इच्छा पूरी हो गई।
हाँ
अब मेरे को और आपको मैसेज करने की जरूरत नहीं कि भैया कब होगा कब होगा।
नहीं, मेरे को ना बहुत बीच बीच में बुरा भी लग रहा है, जब जब भी आता था मैंने कहा यार वो लड़का बेचारा, उसको लग रहा होगा ये कल्टी दे जाते हैं, बहाने मार जाते हैं।
<laughs>
मेरा एक सोल ये होता था कि अपनी कम्युनिटी का आदमी है, कुछ करना चाहता है, करने दो। वो डायलॉग है ना कि छोटा मोटा गुंडा है, गुंडा ही करना चाहता है तो करने दो।
हम्म हम्म
मैं करना चाहता हूँ, आगे बढ़ना चाहता है, उसको लगता है कि मेरे वीडियो से थोड़ा उसको अच्छा भी लगेगा, कंटेंट भी मिलेगा, तो ठीक है, do it, that's it.
हम्म Okay,
चलो बाय, टेक केयर।
चलो, thank you, bye bye, thank you.